जोशीला, जोशीला को इंग्लिश में क्या कहोगे? जिसमें बहुत जोश होता है, जिसमें बहुत एनर्जी होती है, उसे एक आज नया वर्ड सीखो। एक तो एनर्जेटिक कहते ही कहते हैं, नया वर्ड सीखो, बहुत ही अमेजिंग वर्ड है एबेलियंट। इबालियंट, ठीक है, E B U double L I E N T. ऐसे तो आप प्रोनाउंसिएशन देखोगे तो Ebullient आ रहा है, बट नहीं, इसे कहते हैं इबालियंट। एग्जाम्पल देखिए, being ebullient will give us respect and new clients too. जोशीला होना हमें रिस्पेक्ट देगा और हमें नए क्लाइंट्स भी देगा, क्योंकि अगर आप जोशीले हो, अगर आप में एनर्जी है, आप में जोश है, तो आपको नए क्लाइंट्स मिलेंगे। सेकंड एग्जाम्पल पे आइए, you must be ebullient when you are with friends and family. आपको जोशीला होना ही चाहिए जब आप फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में हो। थर्ड एग्जाम्पल देखिए, children are ebullient here while their parents are too lazy. जो यहाँ पर बच्चे हैं वो बहुत जोशीले हैं, लेकिन उनके पेरेंट्स बहुत आलसी हैं। तो फ्रेंड्स, आज का ये वर्ड था जोशीला, जिसे इंग्लिश में कहते हैं Ebullient. बहुत गजब का वर्ड है, बहुत शानदार वर्ड है, कोई नहीं यूज करता होगा, आप इसे यूज करो, आपकी कम्युनिकेशन में चार चांद लग जाएंगे, बहुत ही अट्रैक्टिव हो जाएगी। फ्रेंड्स, चलिए मिलते हैं नए वीडियो में नए वर्ड के साथ, नई पॉजिटिविटी के साथ, नए माइंडसेट के साथ, और अपने कम्युनिकेशन को ग्रो करने के लिए हम बहुत कुछ करेंगे इस चैनल AJ Vocab में, तो इसे सब्सक्राइब कर लो। डेली आपको कुछ मिनट्स यहाँ पर स्पेंड करने हैं और आपकी कम्युनिकेशन और आपका माइंडसेट दोनों ही ग्रो होता चला जाएगा, ये मेरा प्रॉमिस है आपसे। चलिए मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and all the very very best.